प्रिपेर कर रहे हैं तो उन दोनों का रेडियस रेशियो एप्रोक्सिमेटी प्रोक्सिमेटी है क्या रहना चाहिए या फिर रेडियस रेशियो कौन सा वैल्यू है उसके बेसिस पर हम डिसाइड कर सकते हैं कि वो किस तरह के बॉइट स्वेगर में जा रहा होगा या अल्टिमिट स्ट्रक्चर हमारा किस तरह का बन सकता है या बन रहा होगा आएूटि में सकता है इनदा सकता है? तो應 हो और उसके रहा हघीच रहा ह पहना चाहिदी रहा हिए या बनोद रहा है बना sophराक की में है है अब कोडिनेशन नम्मर क्या होता है कोडिनेशन नम्मर का मतलब होता है एली विस और एट और लार्ट नाय कहते हैं तो और लाट बार्ट कि अग्वार को गुद कर भार बार्ट को भार्ट को भार्ट को वितज में लाट तुद खार्ट कि अगल ऑ पक रगिでखना। then comes type of void type of void coordination number equal so the first one is for triangular voids erasio zero zero यह से ले करके, okay, Radius, Erase 0, should be less than equal to 0.155, is that okay? 0, should be smaller than Radius Ratio, Erase 0, and this should be less than equal to 0.155, again, Type of Void, Triangular Void Coordination Number, Coordination Number, Coordination Number, Coordination Number of Void, it will be surrounded by how many atoms, it is going to be 3, then the next one is, Tetrahedral Void, Tetrahedral Void, Coordination Number, the Coordination Number is going to be 4, and the Radius Ratio is going to be 0.155, should be less than Radius Ratio, Radius Ratio, and this should be less than equal to 0.226, and the Radius Ratio is going to be 0.254, held 2.62, 3.255, 1.6, प्रिफित प्रवाइशन नम्बर मतलग जितने अटम उसको सरांग करें नहीं समझा बचा फिर से बोलिया है Coordination number नम्बर मतलब जितने अटम वह पार्टिकल को सरांग करें रहा है Right, Coordination number का मतलब यह होता है, कितने पार्टिकल किसी गिवन पार्टिकल को सरांग करना है ठीक है The next one is Cubic Void Cubic Void And the Coordination number is 8 The ratio is 0.414 Less than Radius Ratio Less than equal to 0.732 And if 0.732 अगर बड़ा हुआ हमारा Radius Ratio Upper limit क्या रहेंगे It has to be less than or equal to 1 एक से बड़ा जनरली नहीं रहेगा This is going to be called as Linear World Why किके Clear अगर I अगर व्यूभ एक झार यह व्यूभ स्टांट बढ़ें ते अब तक मैं में अब पाकिंग फ्रक्शन प्रक्शन में हम लोग फोड़ा से ज्यांद देते हैं अभी रॉपले रॉपले तो अज मुझ आज तो अज गड़े इस दिग्याइव पॉसल जितने स्ट्रेक्चर्श के कर सक्ते हैं अच्छा तेंसीपी का फॉर्मूला बता दियाथा था सॉलिड्स पा या नहीं बताया था नहीं बताया था कोई बाद या अभी कर था स्क्वेर वोड्ड भी आप क्या स्क्वायर वोड्ड का या पे लिए स्क्वायर वोड्ड का नहीं रिखा है पर देजि़ आ हूं रू दमां स्क्वायर वीज़ वीट गष्ट रच्वायर एफ ऑप्लाव स्क्वायर डिखर ग्ष्ट It was number one, the moment four parteners come to yourself, which is around one particle, one particle, or compass around one particle, they tend to always in, always assemble it. . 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 इस जर्भूर होता है, instead of two damage in square-void, three damage in the log-to-ahedral-void, जो है, वो nothing but square-void ही है, planer-square-void, that is three damage in the log-to-ahedral-void. .जिक है? Now, we will… Sir, वो note करना है. précसर, note कर लो. Sir, वो last lecture में, cell की definition रभ आप आपे बखा है। यूनिट सेल का डेफिनिशन फिर से बता दो आज ओके देखें यहां पर ये पॉइंट होता है यूनिट सेल यूनिट से बता है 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 also density is an intrinsic variable thus density of unit cell will become equal to will be will be same as will be same as density density of entire solid density of unit cell density to unit cell density cell is equal to number of atoms is contained in an unit cell is equal to number of atoms is equal to number of atoms two three one झाल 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 नहीं नूख़ा आप संडैन वन पतेधां यहार पकोड़िघ लेना वाल, तोभा, यहार,। आप। भाजे ड९हार वहार, यहार तोफोड़ित candledogc, बहुतिए अंगड़ु्बाजित nad घार वार टोविए यहार कोड़िख Ü क्या त Pangतिजदय यह बात समझ में आ रही है कोई प्रॉब्लम नहीं है न अब हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है नम्बर ओफ अटम्स कंटेंट इन यूनिट सेल हम क्या अल्पलेट करें और वॉल्यूम ओफ यूनिट सेल निकालने के टेक्निक सीख लें ठीक है अगर हम अपने क्रिस्टल सिस्टम को अनलाईज करें तो हमारे पास कुल मिला करके चार सब टाइप के यूनिट सेल है तो एक बार पहले वाले से हम स्कार्ट करते हैं कि अगर मैं बात करता हूं ठीक है सिंपल क्यूबिक में कोई भी गिवन कॉर्नर आटम इस क्यूब को कितना अपना वॉल्यूम कंट्रिव्यूट करेगा कुछ आइडिया लग पा रहा है कितना करें कि कोई भी गिवन कोई भी गिवन आटम प्लेस आट वन आटम नमबर वान जो है यह इस यूनिट अपना तोटल में से कितना पार्ट अपना वॉल्यूम कंट्रिव्यूट करेगा अपना वॉल्यूम करें यह दो आटम्यूम करें अटम्यूम करें रहा है यहा है यहा है झाल कि यह अदि आप इसी कि फिल यह आप कर दो आप को इसी वह आप कितना कुर्टिब्यूट करेंगे वह वन इड वन इंड वन इड विइड शमझ में आरा यह प्राइब क्योंकि यह कॉर्नर वाला आटम जो है यह एट डिफरेंट यूनिट सिल्स के साथ सेयर हो रहा होगा नहीं पुर्प सुछ नीचे वाले लेयर यानि जिस लेयर में यह है उस लेयर और चार इसके उपर वाले लेयर के साथ यह इसके लेफ्ट इसके इस साइड और इस वाले के इस साइड यह इस वाले लेयर में और इसके ऊपर वाले लेयर के चार के साथ भी यह सेयर हो रहा होगा तो यह और बढ़ा है नहीं नहीं तो आप तो गलती कियर चल्ट तो तो हाव मेनी यह हमने एक आटम कितना कंट्रिब्योट कर रहा है वन बाइए तो एट यूनिट चल्स के साथ को सेयर हो रहा है और यह तोटल हमेनी आटम्स और हमेनी कॉर्णर आटम्स एट तो एट इंटू वन बाइएट विल बेकाम वाल डाट मींस इस पूरे यूनिट सेल की जो वाल्यूम होगी उसमें कोई भी उपसरी अगर सिंपल क्यूबिक है तो जस्ट रेडियस का यह अतॉमिक स्फेयर से यह यूनिट चल्स बना हुआ है वो पूरे स्फेयर एक स्फेयर की जो वॉल्यूम होगी उतना ही वॉल्यूम इस पूरे युनिट सल में उक्यूपाइड है बाकी का खाली है उससे हम वॉइड फ्राक्शन और यह सब निकालेंगे अब ही अब क्यूबिक अगर है तो यहां पर एक चीज और समझ लेते हैं इसका वॉल्यूम कैसे निकलेगा क्यूबिक में A is B is C और इसका रेडियस अगर आर है यह दोनों क्या करेंगे एज लिंद के अलॉंग टच करेंगे तो दिस विकम टू आर hmm Godana sir क्यूंकि edge-lens के यह लौग यह लोगड़ मेड़ करेंगे रहें क्यूसरी को Pald इस पार इस आर है हाँ फिर वह वापिस एक्स्प्रेंट करो ना देखो यहाँ पर देखो वन खास यहाँ मतलब इस क्यूग का लेंद कितना रहेगा वह सब जबटती है तो सब दूर लग रहा थे औरे छोटा छोटा बना दिया तो टच नहीं करेगा कुट्यूग हाँ इसका लेंद क्या रहेगा इस इस सेंटर ओफ दिस स्फेयर और इस इस सेंटर ओफ दिस स्फेयर दोनों का रेडियस आर आर है तो दा लेंद विल विल इक्वल तो 2R यह भी 2R और यह भी 2R वॉल्यूम ऑफ क्या हो जाएगा देखा क्लियर है एनी प्रॉब्लम इस से परहे जो एक्स्प्लेन क्या हो आप इसको रहा है अरे यही जीज कर रहा था एक्स्प्लेन इसके पहले और क्या कर रहा था सब्सक्राइब क्या है सब्सक्राइब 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 अभी इस वाले सेल को इस वाले आटम को देख रहा है आप लोग इस पॉइंट ऑफ टाइप के किसने अरे वान एट तो तुम नहीं आंसर दिया था क्या बताएए मैंने वान एट बोला था हाँ तो अब डाउट क्यों मतलब अरे 8 से क्यों मल्टिप्लाई करना है तो इसके लिए यह کیो समझा रहा हु मैं बहुत बुक्दू मैं यस ृस तो बुदो हुは यह तो बुक्दू हुँ या तुम बुक्दू यह वाला एटम contribute कर रह यह भी वान एट करेगा यह भी ओनिट करेगा यह भी ऑनिट यह भी ओनिट यह वनिट यह भी ओनिट यह भी ओन दियुक्राइट करेंगे ना कितने हैं आटमस अच्छा रहा समुर्फ बठाएगे आजकल हम लोग डिफिकल्ट वाला काम करने लगे हैं आसान वाला कर नहीं पा रहे हैं यह गलत है दिस इस रॉंग तो सिंपल क्यूबिक में नमबर ओफ आटम्स पर उनिट सेल क्या हो जाएगा एन विल बी इक्वल टू वन अब सिंपल में तो बेस केंटर एन proceso कियोबिक में डiembre सोता नहीं है ठाली आजओने होता है और मोनो क्लीनिक में होता है कि यहां पर अन रहे हैं अब सारी कॉर्णर का मिला ये ये आटम एट बिशेद एट आट प्लस एट face center वाला कितने unit cell से share हो रहा होगा एक face centered atom कितने unit cell से share होगा एक इस से share होगा और एक अपने उपर वाले share तो it is going to contribute half to this unit cell and half to the upper one so 2 into half क्योंकि 2 number में है तो face centered वाले में m की value क्या रहेगे end center या base center में n की value 2 रहेगी n is the number of atoms per unit cell number of atoms देखने में तो 8 लग रहे हैं फिर हम 1 क्यों बोल रहे हैं हाँ फूसम न हम लोग यहां से कर रहे हैं 1 by 8 हाँ तो अगर इसका radius r है तो अरपा 8 रहे है को में भे में अकर से नहीं में वालियुम का बाऴ में अपने इनटाएर वाल्यूम का 1 1 2 फूसरपा रहें को इस क्योंक्ट से करेंगा en ter क्योंकिति A het्योंक्ति यह युनिट की उसकी जरुवत पड़ेगी वह एक काम के लिए मैंने कर लिया था calculate जहां पर जरुवत पड़ेगी यूज़ करेंगे पस ऐसे ही आप लोगों को बता रहा था कि फिर जरुवत पड़े लिए उसको करेंगे आप यूज़ एंट सेंटेड वाली की N is equal to two value समझ में आई अधर ये अरसे सर फेगणा होटे सर मुझे लास्ट लिप्टर से एक डाउटा बोलो अधर ये जो ये डाःग्राम से इसमें बीच में जो green color के पार्टिकल्स क्या है अधर मतलब आयन हो सकते हैं और मैंने इसको green color डाल के बनाया है जस्टो डिफरेंसियेट आट और आटम्स अधिस बोडी सेंटर आटम्स और वो जो सेंटर में 3D के सेंटर हैं हाँ 3D ये सेंटर में हैं और color difference सिर्फ मैंने इसलिए किया है क्योंकि आप identify कर पाएं नहीं तो ये यलो के साथ ये यलो भी डालता तो फिर you might not be able to identify तो मुझे आपके लिए ही बनाना जाना इपीडियर आपने लिए थोड़ी बनाना है ये बात और है कि मुझे नाम नहीं याद रहता है ये सब बट दिमाग में तो मेरे clear है कि कौन से atoms वहाँ पे हैं वही clarity आपके दिमाग में डालनी है मुझे है बोलिया कहां पे यहां पे 8 into 1 by 8 plus 2 into half तो ये तो उसमें लिए था end centred के लिए तो अरे एक सब्सक्राइब is for end centred ये वाला नीचे वाल है हां नीचे है क्योंकि end centred सिर्फ इन्हीं दोनों में होता है बाकी किसी में हो नहीं सकता है orthorombic and monoclinic इन्हीं दोनों में होता है ठीक है body centred team में होते है इनका कैसे calculation है इसका end is equal to 1 ही है किसी में भी देखेंगा अभी फिलहाल मैं इसमें दिखा रहा हूं बाकियों का भी बताता हूं ठीक है यहां पर भी 2 आएगा 8 into 1 by 8 plus 1 into 1 that will be equal to 2 यहां पर n की value के आएगी 8 into 1 by 8 plus half into 6 half into 6 half that is equal to 4 4 ठीक है so n की value 4 हो गई अब देखो जहां जहां systems मेरे 90 degree वाले हैं मतलब यहां पर तो हमारे लाइन पर कोई प्रॉब्लम नहीं होगा to validate this finding which we have done for cubic system the problem might arise in your mind only when the angles are not 90 degree are we getting this point जैसे यह system हो गया rhombohedral हो गया monoclinic हो गया triclinic हो गया बात समझ में आ रही है hexagonal हो गया जैसे monoclinic में तो फरक नहीं पड़ेगा हां फरक नहीं पड़ेगा बट्ट आप इस चीज को समझ पा रहेंगा कि क्यों फरक नहीं पड़ेगा हां 1 by 8 अब गोता क्या है सिर्फ explanation यह है कि इस unit cell में इसका contribution बढ़ गया तो बाजु वाले unit cell में इसका contribution घड़ जाएगा हर unit cell में यह वाले जो है हर unit cell को 1 by 8 1 by 8 1 by 8 करने है थीक है यहां पर इसका contribution आथो में है किसी में ज्यादा किसी में कम है जितना इसका ज्यादा हे उतना ही इसका contribution यहां पर рать है ज्यादा है इसका contribution उतना ही कम है इस units cell को तो net contribution जो होगा वह वन Atom के बरब향 महीं होगा 7कद मिलात रहे मोनो क्लिनिक रॉंबस का 3D से यह यहां पर जो है ना इस रेक्टांगल और यह वाला एंगल चेंज किया गया है अगर अगर आता है तो हैक्सागोनल में चीज़े थोड़ी सी डिफरेंट होती है इसमें अगर यह वाले युनिट सेल के बात करते हैं इस वाले आटम की बात करते हैं तो यह टोटल तीन युनिट सेल के साथ सेड होएगा तीन इस प्लेन में और तीन ऊपर प्लेन में तो टोटल छे से ही होएगा बात समझ में आ रही है कोई भी कॉर्णर आटम जो है that is going to be shared by 6 unit cell 3 in this plane and 3 in upper plane are we able to understand this how many such atoms are there 6 at the top and 6 at the base so 6 6 12 12 into 1 by 6 plus यह center वाले दो आटम्स तो 2 into हाँ प्लस तीन आटम्स यहां पे होते हैं एक यहां center में यह वाले लेयर और इस वाले लेयर के बीज में तीन होगा है एक दो और तीन ऐसे और फेस पर फेस पर फेस पर नहीं फेस पर नहीं है यहां बीच में है देख लो दिखाता हूं यहां पे देखो it will be clear over here HCP packing जो बनी होई थी वह actually इससे बनी है ठीक है यह बीच वाले तीन आटम जो है यह वहां पर मैंने डिपक्ट किया है are you guys getting this point? अर्थर समंद अर्थर से 3 होई yes so that will give another 3 into 1 and the total will be 2 plus 1 plus 3 that is 6 इसके लिए एन के वैल्यू क्या है? 6 है बाकिये simple के लिए एन के वैल्यू 1 है इनके वैल्यू 2 है एंड सेंटर बेस सेंटर के लिए एंड के वैल्यू 2 है फेस सेंटर के लिए एंड के वैल्यू 4 है यह याद रहेगा चलिए पर एक बार हम लोग लिए लिए से इसके वह एक्जाकॉनल में 1 by 6 मतलब सर कौन से प्रेंड में वोने समझत क्या-क्या एक्जागॉनल में 1 by 6 वाज़गॉनल में 1 by 6 वाज़गॉनल कि इसका है या क्यूं हुआ यह पूछ रहे हो हाँ सर क्यों हुआ 1 by 6 हाँ तो मैंने यह बताया कि यह वाला हेक्सागॉन यह वाला अगर आटम के ऊपर कंसेंट्रेट करते हो तो तो इस इस गूइंग तो बी सेर्ड वाई एक यूनिट सेल दो यूनिट सेल और यह तीसरा यूनिट सेल इन दिस इस प्लेन यह वाला जो प्लेन है इस प्लेन में यूनिट सेल से सेर्ड होगा यह 120 है यह भी 120 यह भी 120 360 हो गया बात समझ में आया हाँ सर और इसके ऊपर इक्जाक्ली तीन और यूनिट सेल्स होगे जिनके साथ यह सेर हो रहा होगा होगा ना हाँ समझे टोटल कितने के साथ सेर हो गया है सिक्स तो कॉर्णर आटम का कंट्रिबूशन एक यूनिट सेल में कितना रहेगा अब वन बाई सिक्स बेरिंगोड चलो पर आगे बढ़ता है है यह मुझे नोट करना था यह जो लिखा है डेंसिटी अरे अब लिख रहा हूं यह लिखा है कि नहीं लिखा है यह लिखना है यह अभी देंसिटी वाला पार्ट यह लिखना है अभी देंसिटी वाला पार्ट यह लिखना है अभी देंसिटी वाला पार्ट यह लिखना यह तक लिखना है of unit cells except hexagonal primitive primitive any corner none atom will be shared by eight different unit cells thus each corner atom will contribute approximately approximately one eighth of its volume will contribute approximately or every use average one by eight of its volume to to any unit set as all eight corners are occupied by so total number of atoms elements contributing in their volume to this step will be eight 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 therefore eight into one by eight eight is one by eight is one and this is this is total number of atoms equal to one total number of atoms one contributing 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 to their total volume to one unit of the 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 so any primitive system is going to be n is equal to one your end centered apart from hexagonal to centered for all last one yeah last one for all end centered unit cells n is equal to yes I got eight atoms how eight atoms contributed in eight partners contributing one by eight of their its volume different unit cell secondly the face centred the the face अग्टम्स से अग्टम्स से अग्टम्स यंग-ग्टम्स इंग-ध्टम्स रुड़ झाल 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 there are two hello answer how two faces whose centers are occupied occupied thus when that is one or unit said from it's accepted is that okay thus total 8 into 1 by 8 plus 2 into half that is between 2 atoms per unit 7 next one is body centered body centered यह नहीं एप्सेंट प्र देम आप्सेंट एंट वे वेट टू अप्सेंट एफ एक वेट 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 बूग eight atoms at each of the eight coordinates contributing one by eight of their volume to any given unit cell the atom and body center center and trying totally or is entirely and entirely contributing it's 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 contributing its entire world it's contributing beauty in our character and after and the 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 एंस पार बार प्र्षारत अई बाद हो जब गैपंड के लिए अटने बार अब राक पॉछ्ट जब गैजने नगल पर दम टो अटने जाम उडशने डेग जाणट यहां तिर नो सिर्मा हो गया तो फिर में नेक्स पेस्ट पर जाना होल आ मोसकत . से परकाई इस व इस इन करना यह एक टो करना ता करो I'll correct okay this will be not 2 x 1 2 x 1 x 8 n-centered atoms for this it is going to be 1 x 1 that is 2 अवंज भर ये लिए ये जिए टांस थे चाहिए ग्सेट पर टिए अज्ड़ बिए टांस ट्रबीक मने फो ये विव लिप विए टिस उनेट मैं और पर्न में सिंग प्याइब को इन पेस्ट पहिए हम इस जाय कि इन पर उन प्याइब इन पर रख छैने जे प्याइब विए हैं इन पर इन पर रख बादोर्वी एज प्यार देश्छ फेंटर प्या हैं लॉद्ट अरफ फुट्ट व्ह उख लिएफ बाद की निएफ कर दो रस अ कर आद hebशे न कर दो थे अ कर दो न कर दो प्योंट गुटिस अ कर दो प्यो कर दो थे सर यृट お मद अ प्योड से न नस를 प्योंच है। ये से अधिक हां ये से अचितार्व एज एठकोजिते हैं कि अधिरे इवक अधिरें में टेरी है कि अधिरें जो हुआ है यह दो भी जे पाफिछान से की अवान आव्रात्व जेंग है सुस्कारर इसकारक्ड़ारा है ने जिसकी विवियरे इसकी यह मांगाइब ने तुरम पिर गॉच्ट पॉर्णाब गॉच्ट च वर भी। हुई हुई सबसे पिंट हम यॉब जन एट रस अवब उनकίν एि पालन hjälन उनक भलड से भी हई कर लिय है छिनका वर याल में कि तर्दोष एुरूचे तरीजित तो जाती है आप सबस्ट तरदीत कि तर्दोफंब नह्न One पुट्सा में में मिला क्फासीた अोने हुट्से ह पुरू यट्सा ऑ intensive hele चिटू है पुरूता जावतters कि अने अने कि अने तून अने जून आंग को अे कि अन अने अना ने सरे फैसेश्स यह ऌताता अपर शोड़ा ताम लुगता है चाहिज थे लगता अपर शोड़ा तोड़ा नहीं है समय अारत समय आरत प्लुओंग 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 जो बिए पूच्ट को बेत मैं इन आरत हुआ ज आरत आरत बार वेल्ग वाल हो तो ने अमें पाट जरी अविट से ताब हो तो इने वेश्यत कि अमें उना हो उसान साहर। in between top and bottom also between top and bottom that's not going to have it in both faces or will contribute to their entire the order s the the ह说 औरकत्षे आव औरसces अवासर, इसबोसर, इसितर है गगे अवासर атель 16 heraw taught C औरकत्षे खला से, आवाई गर दोला से, लाई सक्षे Μगोडाज से, लाई जो और दोला से, लाई से, लाई सुमाट धिसक्षेर और यू मेँवासर, लाई से, लाई सब्से याथ एनल स भी अट जब सतरोस आपोका लो मेंश्छय斯 के लिएमेशया है नी हिएमेश्छ besar में आल हो जयको ब मेंश्छयर चैस्छ आफों आप लो मेंश्छयर गुटोर स्टॉल इत्रोसां अवैकर 10 ले चार लिएमेश겨 अच्छर देट सामन्थ हाँ नोट कर लिया आपने हाँ अब इसके बार नेक्स कास्स जो हमारा होगता है वो है वोल्यूम कैल्किलेशन ठीक है तो वॉल्यूम कैल्किलेशन के यह दाइन पर वॉल्यूम कैल्किलेशन येस वॉल्यूम कैल्किलेशन अफ यॉनिट सेल्स एंदेन ओविसली और उसी के साथ मैं पाकिंग फ्रैक्शन भी बताते जाओ ठीक है दब अभी नहीं बद बात में तो तहले वॉल्यूम कैल्किलेश अभी हम लोग जो देख रहे हैं जो मेटालिक सिस्टम में उसली देख रहे हैं थोड़ी देर बाद आनिक सिस्टम में आएंगे तो आटम सारे इनको देख रहे हैं एक टाइप एटम होगा एक बीड़ाइप और वो दोनों का अलग-अलग यह होगा क्या बोलते हैं रेडियस होगा खांगे उसको भी हैंडल करना सिफाँगा अभी सिलाथ समझ लो अगर मेरा क्यूबिक सिस्टम है ठीक है क्यूबिक सिस्टम अगर है मेरे पार्स कर दो प्रूम्हिक कि नो है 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 वो host प्रूम्हिक कि अ긴व मुए कि ये थग कि ये न unfair तो मुझा कुछम कर दो कर दो दो कर दो कर दो कर दो हएंश कर दो कि भुबन कर दो दो वह इसाएंगा कुछी और चाहर है प्रेंगा प्रेंगा इसाएंगा टू बारिके प्रेंगा टू भूल काईगा एक बैने, बने, बने प्रचाः, बातर रेकों, आधर्चाः, एक प्रचाः, एक बातर को पॉर्चों है? कि अब भूद आना कि अब लग ओूद इंदे पूदल अरख तैना कि अब दूद एंदे घर लेखने कि आना कि इने जती ईंदेशने जावागा है एक आदेश्म आदेश्म नेहीं है ए अभी जब क्या हो रहा है हमारे एजल सिर्ड अमरा कूबिक उनित आपक दिविक और यह सेंटर से रेडियस अगर र्याव है यह भी रेडियस र्यायक्यौंद means एसर लैंध जो वोगा मेरा वोट वह और वॉल्यूम lip वर्यूम सेंड नहीं है वॉल्यूम ब्यकॉमिक का धुं कर सुतर क्यों तो अगर दोनो आटम टाइब सेम है तो अगर मान् लो एक टो टाइप सेम नहीं है तो पिर यह QB बने का Q Waid यह QB बन सकता है अईसा नहीं है एक ATOM दूसरा दूसरा-3 आ चौथा-3 आटम ऐसे Alt coupon डहें घए ठीक है तो इसका R1 रहेगा इसका R2 रहेगा सो हमारा यह भी जो होगा that will become R1 plus R2 का whole cube सामन में आ रहे है अथर अथर सामन अहां से तो अगर प्रिमिटिव सेफ रहे है ठीक है क्योंकि वो तच एक दूसरे को अलॉंग देजी करने अगर प्रिमिटिव सेफ रहे तो ठीक है और और प्रिमिटिव सिस्टम सिस्टम अब दूसरा सिस्टम मेरा क्या है बॉडी आएंड सेंटर तो तो और याएंड सेंटर्ड क्या होंका एंड सेंटर्ड के लियर there are going to be three atoms in top plane and the bottom plane right three atoms in the top plane and the bottom this means this atom this atom and this this one at the corner this one at the center this one at the second partner at the top of the face they are going to touch each other so the diagonal is going to be equal to the diagonal will be equal to diagonal will be equal to 2R sorry it is going to be 4R 4R thik hai so edge ka length agar ye top edge ka length joh hai that is going to be equal to a so we will have root 2A is equal to 4R or a is equal to 2 root 2R thik hai thik hai thik hai a sirow yes it is the core r0 thik hai chee thik hai thik hai thik hai thik hai thik hai यह बात समझ में आ रहा है, आयनिक सिस्टम जब तुम्हारा रहेगा तो यह वाला आटम इन दोनों से डिफरेंट हो सकता है यह इसमें कोई डाउट नहीं है न और यह ऊपर से नीचे तक का हाइड जो होगा ताट विल वी इक्वर्ट तू वार क्योंकि ऊपर और नीचे वाले टच कर रहे होंगे ठीक है न यह बात समझ में आ रही है तो वॉल्यूम क्या हो जाएगा मेरा यहां पर वॉल्यूम यह आ गया यहां पर वॉल्यूम क्या आ जाएगा वी इसे किवर टू रएगां टू रजा है नहीं क्योर्ठ लख फस्ड़ी टूर्ट लुटे टूर्ड-ूर्ट यहां झाएगागां टूर्ड़्यूम क्यों यह रविल्यूम क्यों ग्यों तक है अगर टूर्ड आटर्ट अर्ट इस आर्ट रट तो it will become we will be equal to यहाँ पर 4 के बतले 2 R1 प्लस R2 हो जाता है तो रूपू से डिवाइड करते तो root 2 into R1 plus R2 का whole square multiplied by यह R1 नीचे भी R1 प्लस R2 का whole square और यह है तभी है यह जब डिफ्रेंट आइंटम से बनावा जिस्टम रहेगा ऐसा भी हो सब्सक्राइड नहीं नहीं जो मंतरी को महीं हो जाएगा तो यहां पर भी R1 R2 ले रहे हैं तो यहां पर भी R1 R2 ले रहे हैं नहीं होगा तो यह वाला फिर नीचेटिव होना पड़ेगा ना लिगोशनी आएगा तो हम फो मन करिगा से पही हां नहीं अगा अधूसमें टाइम है फड़ और बड़ा बनापड़ेगा चला एंटेंटर समझ में आ गया अब बादी सेंटर के बाद कर लेते हैं oh for body centered systems is making over oh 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 दिख च है थे लिए थे के वे लिए को तुके लिए अच्ट के लिए दिए यह तो दिए टीओ स्ट विए श्ट इस विए दिए दिए तो दिए so a A makes this diagonal so this diagonal is equal to root 3 a which is equal to 4 r therefore A is equal to 4 by root 3R volume will be equal to AQ that is 64 by 3 root 3 RQ Eqqo 2R कैसे बोलोगे, यह दोनों touch नहीं करेंगे N só they are going to be far apart They are not going to touch each other, they are going to touch a long body diagonal ठीक है यह लेयर और नीचे वाला लेयर एक दूसरे को टच नहीं करेगा, there will be some space in between, is that okay? नहीं तो simultaneously दोनों एक दूसरे को टच करी ही नहीं सकते, यह वाइड का साइज जो है, अगर यह दोनों लेयर टच करने रखेंगे, तो वाइड का साइज 7.732 था, था ना, वाइड रेस्यो बाइड रेस्यो बस 0.732, अभी यह दोनों का रेडियस अगर आपने स्टेंड कर द का आपके है, अथार देस सामन्त, हाइड, हाइड क्या बोल रह रहा हूं का ब मुक्त है, यह बोला कि क्यूबिक वॉइड जो था उसका रेडियस जो था यह भी अवाइड बाद यह दो यह उदर अपने लोखो ने वॉो ने मैं calculate किया अभी क्या है यहां void पे जो atom पड़ा है उसका size इस atom के बराबर है इसका मतलब क्या हो गया कि यह नीचे वाले जो layers हैं इनको ऊपर वाले layers से separate होना पड़ेगा तभी तो जगह बनेगा ना इसके इंटर करने के लिए बड़े atom के हां ठीक है है अब पीडियो भेज उम्म कर लेना अभी एक आत्री वाला मुझे कर लेना ठीक है और बाडी सेंटर के लिए हो गया आप लोग का उसके बाद next thing for face centers face centered face centered system के लिए क्या है इसमें फिर से हमारा ओड़े इस देरी प्रिकेशन उड़ प्रीविए स्वान ये वाला बस इसमें हाइड भी जो है हमारा एड़ विले कम देशें बैट किक है FCC मैं I will have the same value as edge length right now height will have same value as age length right now जो system वहाँ पर बन रहा था top and bottom में वहीं हर फेस पर बनेगा इसमें प्रॉब्लम क्या है इस परे पर्फर्पर आप है तो है प्रॉब्लम क्यां है थना करते ऊका है हुआ प्रीका है है टर्यक्व किसी this thing is going to be 4R is equal to 2K that implies A is equal to 2R and height is also equal to 2R because here configuration is same here and here are the 삼 license to touch this right so now a volume what will become equal to a square in which they are 2 to the 4 to the 8, 8 to the 16, 16, f2 root 2 r, square into 2 root 2 r, 2 to the 4 to the 8 to the 16, 16 root 2 r, that will be the volume, अब अगर radius अलग अलग है, तो भी कोई problem नहीं है, तो भी r1 प्लस r2 के साथ हम इसको handle कर सकते हैं, ठीक है, so hexagonal अगर है, तो volume क्या होगा, बाकी सब के लिए और कैसे निकालेंगे, ठीक है, तो जैसे मैं 1-2 के examples आप लोग को बता देता हूँ, qvoid अगर है, ठीक है, आलो यह qvoid है, यह वाला qvoid है, है ना, और थोड़ां भी, तो अ परफेक्क qvoid type system, यह tetragonal भी qvoid है, तो it will simply become a into b into c, यह भी a into b into c भो जाएगा, वॉल्यूम, ठीक है, mono cleaning वगेर जैसे का, जिनका base angle 90 नहीं है, यह वाला angle, या तो question में देगा, नहीं तो इसका, इसका size और इसका size देगा, या फिर इसका size और इसका size देगा, वो तो touch नहीं हो, कौन touch नहीं होगे, यह touch होंगे ना, आपने, और यह वाला, कौन वाला, यह वाला और यह, यह और यह, हाँ वो radius ratio को depend करेगा, यह cubic void है, 0.73, इसका radius ratio, इसका radius ratio 0.73 से ज़्यादा का रण महीं होगा, तो यह और यह touch करेंगे, आप समझगा रही है, और यह diagonal के along रहे हो, अब वो depend करेगा system क्या दे रहे है, 0.73 से छोटा दे रहे है, अगर छोटा देंगे, तो यह touch नहीं करेगा, यह दो हम touch करेंगे, बद समझ में आ रही है, so it will depend, that is where the complication is going to start, ठीक है, life is never easy, so, अब यह angle माल दो दिया हुआ है, alpha, और इसका angle with plane दिया हुआ है, 5, ठीक है, यह यह theta दिया हुआ है, यह 5 दिया हुआ है, तो area of base क्या हो जाएगा, a, b sin theta, height क्या हो जाएगा, c sin phi, तो volume हमारा इस तरीके साम निकाल सकते हैं, बात समझ में आ रही है, tri clinic वाले में भी similar rule supply होईगे, तो इन figures की volume हो निकाल सकते हैं, अब एक figure खाली बचा मेरा, यह hexagonal का करादेता हूँ, यह भी थोड़ा regular होता है, irregular को तो handle करने बता दिया general चीज, उस time पर क्या dimensions दिये हूए, यह अब आपको अपने दिमान से, मतलब यहाँ पर आपको अपने दिमान से क्लेला हो, ठीक है, और, I cannot teach that, I can teach with diagrams की यह कर सकते हो यह करना होगा, पट इस स्पेसिफिक वो क्या केस देंगे हैं, I don't know, देंगे भी कि ने देंगे यह भी देंगे, ओके, और, hexagonal system क्या होगा, hexagonal primitive lattice, यह primitive unit से, इसका volume क्या होगा, यह हम लोग देखते हैं, तो, अगर हम लोग यह पर आते हैं, यह पीछे वाले diagram पर, what are we going to see is, यह, सीगा, this is going to be 2R, a hexagon of side 2R, right, अच्छा, यहाँ पर, do you think it is forming a tetrahedron, यह दो आटम, यह एक आटम, यह एक आटम, और यह वाला आटम, यह front view इसका, और यह top view, is it forming a tetrahedron, और not, yes sir, ठीक है, similarly, यह भी एक tetrahedron form कर रहा है, तो tetrahedron का जो height हमने calculate किया था, उस height का double मैं कर दू, तो इस hexagonal system का height मुझे मिल जाएगा, यह तो आपकी लोग बताओंगे ना, मैं कैसे बताओंगे, देखो कब क्या है, अच्छा बोला था कि इसको याद रखना रहा है, रूमार्क करके, बोला था क्या, तो इसको याद रहा है, ठीक है ना, तो इस height is going to be in terms of, यह अगर radius R है, आटम का, तो 2 root 2 R, 2 root 2 R by root 3 R आ रहा है, तो इस height is going to be, 4 root 2 by root 3 R, यह height हो गया, बेस का एरिया क्या होगा, तो एक्विलेटरल ट्रांगल यह बना रहा है है, 6 एक्विलेटरल ट्रांगल, 2 R, 2 R, 2 R, इस एक्विलेटरल ट्रांगल का एरिया क्या रहाएगा, 2 R into root 3 R by 2, 4 root 3 R square, 6 है, 6 root 3 R square, into height, height क्या है, 4 root 2 by root 3 R, root 3 root 3 cancel, this will become 24 root 2 R cube, this will become the volume of hexagonal system, शिर्व आपई से कोई सम्झाओ नो, एरिया औफ एक्विलेटरल ट्रांगल बन रहा है, 2 R, 2 R, 2 R, perpendicular डालेंगे, दिस एक्विलेटरल ट्रांगल बन रहा है, होगा ना, अप्विलेटरल ट्रांगल बन रहा है, जिस एक्विलेटरल बन रहा है, रूटरल ट्री बन रहा है, root 3 by 4 A square, A is 2 R, 2 R, 2 R, 2 R, 2 R, ठीक है ना, तो यहीं तो आया, और इसको 6 से multiply किया, तो area of entire hexagon आ गया, ठीक है, छे एक्विलेटरल ट्रांगल रहेंगे ना, next thing is, इस चीज़ को height से multiply कर देंगे, ठीक है, area into height, ठीक है, ठीक है, तो आज के लिए, हम लोग यहीं पे रुख जाएंगे, volume calculation में एक्विलेशन में ठीक है, क्युमि एक्विलेशन में भप्तविप़ हैंगे,